Hi guys, welcome to our YouTube channel the Real Investment. IRCTC stock को लेकर दो बड़ी खबरें यहाँ पर बनती हुई देखने को मिल रही है, जिसके चलते स्टॉक के अंदर आगे क्या होगा ये आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि एनएसई का एक बड़ा झटका IRCTC स्टॉक को यहाँ पर लगते हुए देखने को मिल रहा है, जिसकी उम्मीद किसी ने भी यहाँ पर नहीं की थी। ऐसी बात एनएसई की तरफ से हमें यहाँ पर IRCTC स्टॉक को लेकर देखने को मिल रही है। तो एक अच्छी और एक बुरी ऐसी कौन सी बात है और किस न्यूज़ का क्या इम्पैक्ट पड़ते हुए स्टॉक के ऊपर देखने मिलेगा, इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले तो आज की यहाँ पर आपको मैं चार्ट दिखाना चाहूँगी। तो स्टॉक में आप देख सकते हैं कोई भी एक मोमेंटम स्टॉक के अंदर बनते हुए देखने को नहीं मिला। जो इसके पहले की क्लोजिंग थी उसके पास यहाँ पर स्टॉक क्लोज होते हुए हमें देखने को मिला है। नेक्स्ट लेवल पर अगर इसकी हम डिलीवरी की बात की जाए तो डिलीवरी भी देख सकते हैं कुछ खास यहाँ पर उठाई जा नहीं रही है। 17.74% की डिलीवरी उठाई जा रही है, उसमें से भी आधे से ज़्यादा यहाँ पर सेलिंग क्वांटिटी होते हुए हमें देखने को मिल रही है। तो इतना अच्छा IRCTC स्टॉक यहाँ पर परफॉर्म करते करते इस बीच ऐसी क्या बात हो गई जिसके चलते स्टॉक का यहाँ पर परफॉर्मेंस हमें लोअर होते हुए देखने को मिल रहा है। अगर आप इसका फाइव डेज का चार्ट देखेंगे तो फाइव डेज में स्टॉक ने काफ़ी यहाँ पर रैपिड जंप दिखा दी थी स्टॉक के अंदर, और वापस से अब एनएसई की तरफ से ऐसा यहाँ पर स्टेटमेंट आते हुए हमें देखने को मिल रहा है, जिसके चलते अब IRCTC की रुख किस ओर हमें देखने को मिलेगी ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं एनएसई की जो न्यूज़ है वो आपके साथ यहाँ पर कवर अप करना चाहूँगी, बाद में हम इसके बारे में गुड न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं IRCTC among the three stock under the future and option ban on NSE today. तो आज के दिन एनएसई में से यहाँ पर IRCTC के लिए जो फ्यूचर एंड ऑप्शन के लिए यहाँ पर स्टॉक माना जा रहा था, IRCTC के साथ साथ और तीन भी ऐसे स्टॉक है जिसे एनएसई से यहाँ पर फ्यूचर एंड ऑप्शंस के लिए यहाँ पर बैन कर दिया गया है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं three stock securities have been the put under the future and option National Stock Exchange for the trade on the Thursday September 9। This security ban under the F and O segment as they have crossed 95% of the market wide position limit. तो यहाँ पर रीज़न भी आपको देखने को मिल रहा है, जो कि इनका रीज़न आप देख सकते हैं 95% इसकी मार्केट जो वाइड पोजीशन थी वो यहाँ पर लिमिट से बाहर हमें जाते हुए देखने को मिल रही है। And the three stocks in the ban for the trade on the future and option today are today are the Indian Bull Housing Finance, Indian Railway Catering and Tourism Corporation यानी कि IRCTC and the National Aluminium Company. तो ये तीन स्टॉक आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं जो कि इंडियन बुल हाउसिंग फाइनेंस है, IRCTC और साथ ही साथ आप नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी भी यहाँ पर देख सकते हैं। अब IRCTC के बारे में जान लेते हैं। The IRCTC and the will started India's first indigenous cruise liner from the September 18। तो यहाँ पर सितंबर 18 से यहाँ पर स्टार्ट करने जा रहा है, जो कि इंडिया में फर्स्ट टाइम ऐसे होने जा रहा है, जो कि इंडिजीनियस क्रूशियल लीनियर यहाँ पर स्टॉक यहाँ पर IRCTC से स्टार्ट करने जा रहा है। तो इसका क्या इंपैक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ते हुए देखने को मिलेगा आप देख सकते हैं। वन मंथ के बाद स्टॉक के अंदर एक ज़बरदस्त तरीके से हमें ग्रोथ देखी, उसके बाद स्टॉक का एक स्टीपर परफॉर्मेंस हमें ट्रेड करते हुए फिलहाल के सिचुएशन में हमें देखने को मिल रहा है।
और अब जो यहाँ पर न्यूज़ देखने को मिल रही थी, जो IRCTC ने यहाँ पर जो इंडिया में फर्स्ट टाइम ऐसे होने जा रहा है, जो कि लग्जरियस क्रूज यहाँ पर लीनियर सितंबर 18 से यहाँ पर स्टार्ट होने जा रही है, जो कि लॉन्चिंग IRCTC ने कर दी है। तो इसके बारे में डिटेल थोड़ी जान लेते हैं। IRCTC has joined hands and signed that agreement the Cordelia Cruises being operated M S Waterways Leisure Tourism Private. तो आप यहाँ पर ऑपरेटेड यहाँ पर Waterways and Leisure Tourism Private Limited के चलते होने वाला है for the promotion and the marketing for the first indigenous luxurious cruise in India. तो यहाँ पर जो क्रूज देखने को मिल रहा है, लग्जरीज जो क्रूज देखने को मिल रहा है, जो कि इंडिया में फर्स्ट टाइम है, इसके प्रमोशन के लिए और मार्केटिंग के लिए यहाँ पर वाटरवेज यहाँ पर देखने को मिल रहा है टूरिज्म के चलते। This is the another incredible luxury travel offering under the IRCTC umbrella of tourism services to the public and the railway PUC said that the statement. तो यहाँ पर रेलवे की तरफ से यहाँ पर स्टेटमेंट आते हुए देखने मिल रहा है। And the India's catering to the way the India's love to holiday itself. अब IRCTC के अंदर कैटरिंग का मेन फोकस है, क्योंकि आधे से ज़्यादा रेवेन्यू यहाँ पर कैटरिंग से हमें चलते हुए देखने को मिलता है IRCTC का। अगर अपने रिजल्ट यहाँ पर ध्यान से देखोगे IRCTC के रिलेटेड तो IRCTC says guest on the board and the ship will have the experiences of the sailing to the some of the best Indian and the international destination like Goa, Dubai and the Lakshadweep and the Kochi and Sri Lanka. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनके नाम भी आप देख सकते हैं, some of the best Indian international destinations भी आप देख सकते हैं। इन्होंने ऐसे चूज भी ऐसे किए जो कि यहाँ पर कस्टमर यानी कि जो पैसेंजर्स है उनको यहाँ पर अट्रैक्ट कर सके, ऐसे यहाँ पर प्लेसेस चूज किए गए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो स्टॉक रिलेटेड हमें देखने को मिल रही है, ये IRCTC stock related जो शेयर्स है the skyrocketed in the recent bull run with the stock surging over 120% this year. तो यहाँ पर आज के ईयर तक की बात की जाए, यहाँ पर करंटली ईयर की बात की जाए तो यहाँ पर 120% सर्जिंग स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिली थी। Since its stock market debut, IRCTC has given stellar runs as the rally 10 times. तो 10 टाइम्स स्टॉक के अंदर हमें रैली देखने को मिली। अगर इसकी आईपीओ इशू प्राइस देखेंगे तो 320 पर शेयर हमें देखने को मिली थी। The statement own and the company and the enjoy a strong monopoly. तो यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग मोनोपोली एंजॉय की जा रही है। Enter the primary market for the listing on the October 2019, 100% market share in railway network. It's also the only entire authorized managing catering के चलते। तो यहाँ पर 100% मार्केट की जो शेयर्स है, ये रैली जो रेल जो नेटवर्क देखने को मिल रहा है, ये कैटरिंग के चलते हमें देखने को मिल रहा है। तो IRCTC से रिलेटेड जो एनएससी के चलते यहाँ पर जो हमें न्यूज़ देखने को मिल रही थी, एक बुरी और एक यहाँ पर अच्छी भी न्यूज़ देखने को मिल रही है। तो आप यहाँ पर सोच सकते हैं कि आपको IRCTC stock के रिलेटेड आपको क्या यहाँ पर डिसीजन लेना चाहिए और इसके अंदर क्या आपको होल्डिंग किस लेवल तक की रखनी चाहिए। I hope so यहाँ पर आप समझ चुके होंगे। So thank you so much.